नमस्कार, HINDUSTAN NEWS DAILY में आप सभी का स्वागत है। अमेरिका और ईरान में तनाव के बीच एक बार फिर इराक की बगदाद में हमला हुआ है। यहाँ ग्रीन जोन में दो रॉकेट दागे गए हैं। समाचार एजेंसी एएनआई के अनुसार न्यूज़ एजेंसी एएफपी ने रक्षा सूत्रों के हवाले से खबर दी है। खबर के मुताबिक दो कतुसा रॉकेट ग्रीन जोन में दागे गए हैं। बता दें कि बगदाद का ग्रीन जोन वो इलाका है जहाँ सरकारी एजेंसियाँ और सभी देशों के दूतावास है। बता दें कि अमेरिकी दूतावास से 100 मीटर की दूरी पर ये रॉकेट गिरे हैं। माना जा रहा है कि अमेरिकी दूतावास को निशाना बनाने की कोशिश की। हालाँकि अभी तक इस बात का खुलासा नहीं हुआ है कि ये रॉकेट किसने दागी है। इराकी सेना ने कहा कि ग्रीन जोन में जो रॉकेट दागे गए हैं, इस हमले में किसी के हताहत होने की फिलहाल कोई सूचना नहीं है। स्थानीय मीडिया के मुताबिक ये रॉकेट अमेरिकी दूतावास के पास दागे गए हैं। हालाँकि हमला किसने किया है, ये बात स्पष्ट नहीं हो पाई है। ईरान और अमेरिका में चल रहे तनाव का असर इराक में सबसे ज्यादा देखा जा रहा है।
ये रॉकेट दागे जाने की घटना ईरानी हमले की ठीक 24 घंटे बाद हुई है। इससे पहले अमेरिका के दो सैन्य ठिकाने को यहां निशाना बनाया गया था।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, इस हमले में उसके सैनिकों को कोई नुकसान नहीं पहुँचा है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड ने अमेरिकी सैन्य ठिकाने पर हमले को शहीद सुलेमानी ऑपरेशन का नाम दिया है और ताबड़तोड़ कई मिसाइलें दागी। इस घटना के बाद ईरान के परमाणु संयंत्र पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है, क्योंकि उस पर अमेरिकी हमले की आशंका है। पेंटागन ने हमलों की जानकारी देते हुए बताया, इराक के इरबिल और अल असल शहर में दो ठिकाने पर हमले हुए हैं। जहाँ उनके सैनिक रह रहे थे। अमेरिकी सेना के ठिकानों पर हुए ईरान के हमलों को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का बयान सामने आया है। कहा, हमारे पास दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना है। वहीं ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड ने कहा, ये हमला जनरल सुलेमानी की मौत का जवाब देने के लिए किया गया है। उन्होंने कहा कि ये चेतावनी अमेरिका के उन सभी साथियों के लिए है जो उसकी आतंकवादी सेना को अपनी जमीन का इस्तेमाल करने देते हैं। अब ईरान के खिलाफ अगर कहीं भी कार्यवाही होती है तो उसे निशाना बनाया जाएगा। खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को।